नमस्कार खबरों की खबर में आपका स्वागत है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की कुटनिती के सामने चीन है जो पस्थ होता दिखाई पड़ रहा है चीन एक बॉखलाहट का सिकार हो गया है और इस तरह से बॉखलाया हुआ है जैसे कोई साम के पूच पर पैर रख देता हो ऐसे स्थिती चीन की क्यों हो गई है क्योंकि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने इस बीट जो जाल बिछाए है उसमें चीन पूरी तरह से फस गया है इस बीट जो घटनाय घटी है उसमें भारत ने चीन को जो पटकनी देने की कोशिश की है वो उसी की चाल से दी है जिस तरह चीन हमेशा पाकिस्तान का साथ देकर कश्मीर के मुद्दे को विवादित बनाने के कोशिश करता है उसी तरह भारत ने अब ताइवान को लेकर ऐसी कुटनितिक चाल चली है जिससे चीन छट पटाने लगा है चीन को माद देने के लिए ताइवान का समर्थन करना जरूरी हो गया था क्योंकि ताइवान को चीन अपना हिस्सा मानता है जब कि ताइवान अपने आपको एक स्वतंतर देश मानता है और ऐसे में अब जो भारत की पहले किर्ण नीती रही थी कि ताइवान और चाइना एक ही है यानि कि वन चाइना की नीती भारत मानता था अपने अस्तर पर भारत का मानना था कि ताइवान के साथ अलग से डिप्लोमेटिक रिलेशन नहीं बनाये रखना चाहिए बलकि चाइना का ही समर्थन करना चाहिए लेकिन जो चीन लगातार करता आ रहा है सीमा पर जो जड़पें हो रही है पाकिस्तान का समर्थन कर रहा है कश्मीर मुद्दे पर हमेशा पाकिस्तान का साथ दे रहा है इसके कारण भारत ने नीतियां बदलनी शुरू कर दी है और अब ताइवान को समर्थन देकर भारत चीन को ऐसे स्थिती में डाल दिया है जहां से वो छटपटाने के अलाबा और कुछ कर नहीं पा रहा है पिछले दिनों भारत के विदेश सचीव हर्षवर्धन ने कुछ देशों के साथ बातचित की और उस बातचित का आधार था कि ताइवान को WHO में इंट्री दी जाए यानि ताइवान जो है उसे अब विश्व स्वास संगठन की जो एसेंबली जो विश्व स्वास संगठन की जो एसेंबली है यानि WHA वर्ल्ड हेल्थ एसेंबली की जो बैटक होने वाली है उसमें शामिल होने के लिए ताइवान को रखा जाए और इसलिए जो पूरी कवायत जो की गई थी वो इन देशों के साथ बैटके या बातचित के तर ये की जा रहे थी सचीव हर्षवर्धन ने अमेरिका, आस्ट्रेलिया, न्यूजी लेंड, जापान उसके साथ साथ ये वियतनाम और सौथ कोरिया के जो विदेश मंत्राले के जो परभारी हैं उनसे बातचित की और इन देशों के साथ जो चार-पास दिनों तक लगतार बातचित इस मुद् सब्षन किया जाए इससे पहले इन में से कई देश ऐसे हैं जो पहले से ही ताईवान को वर्ल्ड हेल्थ एसेमली की बैठक में भाग लेने के लिए और आगे उस ताईवान को वहाँ पर जो वर्ल्ड हेल्थ ऑरगनाजसन है उसका मिंबर बनाने की तेयारी में लगे हुए इसमें अमेरिका सबसे परमुकता से है और अमेरिका लॉबी कर रहा है इसके लिए कई देशों के साथ अमेरिका ने बातचित भी कर ली है और जो अमेरिका का मानना है कि धीरे धीरे ताइवान को वहां तक पहुँचाया जाए यानि डवलू एचो की मेमर्शिप दी जाए आ अभी जो कोरोना वायरस का संक्रमन फैला हुआ है तो इस संक्रमन के दौर में भी जो ताइवान है वो बचा हुआ है। तो वायरस का असर अपने देश में कम कर चुका है। तो ऐसे में WHO की मेंबर्शिप उसको भी मिलनी चाहिए क्योंकि उसकी टेकनलोजी का दूसरे देश भी फायदा उठा सके और WHO में उसका फायदा उठाया जा सके। जो अभी बैठक होने वाली है WHA की यानि World Health Assembly की जो बैठक होने वाली है उसमें ताइवान का प्रतनीदित्व हो और ताइवान वहाँ पर अपनी expertise का इस्तेमाल कर सके। इसके लिए अमेरिका को फ्रांस और यूके दोनों का साथ मिला हुआ है फ्रांस यूके और अमेरिका United Nations Security Council के पर्मानेट मेंबर हैं। इसका मतलब है कि चीन और रूस के अलावा तीन जो पर्मानेट मेंबर Security Council के हैं वो ताइवान के पक्ष में आ गए हैं। और अब भारत की जो रननीती बदली है उसमें भी अब अमेरिका को इसका सहारा मिल रहा है। तो ये जो कवायद चल रही थी इसलिए कवायद चल रही थी क्योंकि ताइवान को एक तरह से WHO के माद्यम से धीरे धीरे UA तक पहुचाया जा सके और विस बस्तर पर उसकी एक अलग पहचान बनाने की कवायद शुरू की जाए ताकि चीन पर इसका बड़ा असर पढ़ने वाला है और इसके कारण चीन पूरी तरह से बौखला गया है दिल्ली में जो चीनी दूतावास है उसके परवक्ता जी रोंग है उन्होंने भारत की अलोचना कर दी है और इस बात के लिए कहा है कि भारत एक तरह से ताइवान के मुद्दे पर सपस्ट रूप से बोल नहीं रहा है जबकि भारत की जो पहले नीती रही थी वन चाइना के नीती रही थी और अब ताइवान के साथ धीरे धीरे डिप्लोमेटिक रिलेशन बढ़ाने की कोशिश में भारत लगा हुआ है जिसके लिए चाइना मतलब इस बात की भारत की इस नीती की आलोचना करती है तो इस तरह के जो इस्थितियां पैदा हुई है वो क्यों पैदा हुई क्योंकि कुछ समय पहले आपने देखा होगा कि जब इस्थितियां बदल रही थी भारत और पाकिस्तान के बीच कश्मीर पर विशेश राज का दरजा कश्मीर से खत्म किया जा चुका था तो ऐसे समय में भी चाइना ने पाकिस्तान का साथ दिया कश्मीर के मुद्दे पर हमेशा चाइना पाकिस्तान का राग लापता है यहां तक कि आतंकवाद के मुद्दे पर भी पाकिस्तान को चाइना का साथ मिलता रहता है इस से धीरे धीरे भारत की जो नई सरकार है यानि मोधी सरकार न मिलकर भारत की हर नितियों का विरोध करना शुरू कर दिया कश्मीर के मुद्दे पर जब कश्मीर से भारत ने विशेश राजिका दर्जा खद्म किया तो उसके बाद भी चीन ने पाकिस्तान का साथ दिया पाकिस्तान के सुरू में सुरू मिलाया दूसरी तरफ जब बदलना शुरू कर दिया जो चीन और भारत के बीच सीमा विवाद चलता रहता है कुछ समय पहले भी डोकलाम में भारत और चीन के जो सेना थी वो आमने सामने डटी रही और बाद में दोनों के बीच समझाता हुआ यह भी हाल फिल हाल में भी जो सिक्किम और लदाख में भा उत्पन हो रही है उसमें सामान रिष्टे होने के बावजूद भारत को कुछ ऐसे हतियार चाहिए जिससे कूटनितिक तोर पर चीन के उपर दबाब बनाया जा सके और इसके लिए यह सबसे अच्छा समय माना जा रहा है क्योंकि यह समय वैसा है जिसमें चीन कमजोर परता दिखाई पड़ रहा है और उसके खिलाफ आवाज उठ रही है हर जगह पर उनियन चीन के खिलाफ है अमेरिका चीन के खिलाफ है उसके साथ आस्ट्रेलिया और जापान चीन के खिलाफ है साथ कोरिया चीन के खिलाफ है यहां तक कि उसका पडोसी जो देश है वियतनाम उस वहां के लोग सडकों पे आ गए कि चीन पानी रोक के रखा है जिसके करण यहां सूखे की इस्थिती उत्पन हो गई है तो जो बियतनाम है वो भी चीन के खिलाफ हो गया है तो यह ऐसी इस्थिती उत्पन हो गई है जिसमें भारत इसका फायदा उठा सकता है और यही फायद जो उससे बहुत सारे देशों ने ताइवान के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशन अभी तक बनाया नहीं थे। जो उससे बहुत सारे देशन अभी तक बनाया नहीं थे। और इस बीच उसने ताइवान को कई बार धमकी भी दी है। देता रहा है कि ताइवान पर अब जवरदस्ती आकरमन किया जाएगा और उसको कबजे में लिया जाएगा। ये कबजे में लेने की कोशिश जो चीन की है उसको कम से कम उस कोशिश को नकाम करने के लिए ताइवान को अपनी आर्मी की ताकत बढ़ानी होगी। और इसलिए ताइवान जो कूटनितिक समर्थन तो ताइवान को चाहिए ही साथ-साथ में वो हतियार भी एकठा कर रहा है और फ्रांस उसके साथ-साथ अमेरिका जैसे देशों से हतियार खरीद रहा है और अपना भी military exercise करते रहा है। तो इसके कारत जोनों के दी बीज जो चाइना और ताइवान के रिष्टे इतने खराब हुए हैं और उसमें भारत ने जब अब भारत इसमें कूद गया है तो चाइना की बौखलाहट और बढ़ गई है। इससे कुछ दिन पहले भी जो अमेरिका के विदेश मंत्री हैं Mike Pompeo उन्हों ने भी कुछ देशों के साथ बात चीत की थी। और वो देश जो थे, कुछ देश के विदेश मंत्री से जो बात चीत हुई, उसमें छे देश सामिल थे, अमेरिका के अलावा, उसमें भारत भी था. भारत के विदेश मंतरी डक्टर एश जय संकर ने भी पूम्पियों से बात की और उसमें कोरोना वाइरस के संकरमन के साथ साथ चाइना को घेरने की पॉलिसी पर बातचीत हुई भारत के अलावा आस्ट्रेलिया जापान साथ कोरिया इजरायल और उसके साथ साथ जो आसपास के दूसरे देश हैं उन देशों के भी देश मंतरियों से भी बातचीत जारी है लेकिन इस बीच भारत ने जो सबसे बड़ा काम किया है वो है ताइवान के उपर अपनी रन्नीत को बदलने का अब ताइवान को चीन का हिस्सा माना जाना मुश्किल है भारत के लिए और धीरे धिरे भारत इसके लिए एक जमीन तयार कर रहा है जिससे चाइना पूरी तरह से बोखला गया है और ताइवान और चीन के जो रिष्टे के जो करते हैं अभी तक इतनी चर्च कि ताइवान को चाइना अपना हिस्सा मानता है और चीन है जो किसी तरह से ताइवान को अपने से अलग होना देना नहीं चाहेगा। एक People Republic of China जो अभी चाइना का मेन लेंड है जिसको People Republic of China कहते हैं और दूसरा था ROC यानि Republic of China जो अभी ताइवान है दोनों के बीच ये भी बाद लंबे समय तक चला था यूएन में भी चला था और Republic of China अपने आपको असली चाइना कहता था और जो PRC है People Republic of China वो अपने आपको असली चाइना कहता था ये भी बाद लंबे समय तक चला लेकिन बाद में जो PRC है जो People Republic of China जिसको अभी आप चाइना समझते हैं मेन चाइना है वो उसी को मानेता दी गई लेकिन ROC को भी कुछ देशों ने मानेता दी और उसको भी अलग राष्ट मानता है उसमें से UN के 14 मेंबर कंट्री जो है अभी ताइवान को याने की Republic of China को मानेता दे रखा है और अब धीरे धीरे जो भारत की कुटनिती है वो भी चाइना के खिलाफ अब ताइवान को समर्थर दे और ऐसे में चाइना को फिर से अपने उस रनीती पर विचार करना पड़ेगा जो बार बार पाकिस्तान को साथ दे कर कश्मीर में भारत की जो महीम है उसको कमजोर करने की कोशिश करता है अब अगर चीन ऐसा करेगा तो भारत उसको चारों तरफ से घेरने की तैयारी में ल आते रहें धन्यवाद